तो गाइज कुछ लोगों का ये भी कहना है कि जमीन के नीचे से जो वाटर लेवल होता है वो जमीन से बहुत नीचे जा चुका है इस वैसे भारा सरकार ने इस नियम को लागू किया है लेकिन गाइज तो गाइज आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों से कुछ बातें सेयर करना चाहता हूँ और कुछ सवाल जो है मैं आप लोगों के जरीए कुछ लोगों से पूछना चाहता हूँ तो गाइज आप लोगों ने कुछ बीते कुछ दिनों में आप लोगों ने जरूर ये ख़बर सुनी होगी कि भारा सरकार द्वारा खेतों में जो इंजन से सिचाई होती थी उस पे रोक लग गई है तो गाइज आप सभी जानते हैं कि सभी किसानों ने अपना फसल बो दिया है गाइज मैं भी एक किसान हूँ और मैंने भी अपना फसल जो है वो दिया है और सब कुछ ठीक ठाक चला है गाइज लेकिन आप लोग कुछ दिनों से देख रहे हैं गर्मी बहुत ज्यादा पानी चलाना जरूरी है, अगर पानी नहीं चलाएंगे, तो गये इस बार कि सिचाहाई inflation की चाहाई नहीं होगी, भारत में इस बारी चावुल की कमी हो जाएगी, तो यह सब चीजे हैं गय ど escape या इस पता नहीं यह अफवा है या फिर हकीकत है गाईज अगर हकीकत है तो गाईज आप लोग कमेंट करके जरूर बताईए और अगर अफवा है तो भी आप लोग कमेंट करके बताईए गाईज क्योंकि अगर भारत सरकार द्वारा ये नियम फिर से लाया गया है तो गाईज ये तो उसी नियम क तरह होगा जैसे कि पिछला नियम आया था आर्मी के जवानों के लिए अगनीपती स्कीम तो गाइस इस तरह तो केवल ये सरकार हम लोगों को पागल बना रही है तो आप लोग प्लीज गाइस आप लोग बताईए कि कमेंट करके बताईए कैसा क्या चीज है वाकई में सरकार ने इस नियम को लागू किया तो गाइस कुछ लोगों का ये भी कहना है कि जमीन के नीचे से जो वाटर लेवल होता है वो जमीन से बहुत नीचे जा चुका है इस वैसे भारस सरकार ने इस नियम को लागू किया लेकिन गाइस अगर ऐसा कुछ है तो भारस सरकार को कुछ कुछ इससे बचने के लिए खेतों में सिचाई करने के लिए भी कुछ बेवस्ता करना चाहिए नई तो हम लोग क्या करेंगा तो गाइज इस तरह महंगाई और बढ़ेगी और चाव की देशों से लाना पड़ेगा तो गाइज ऐसा ना हो इसलिए कोई ना कोई जल्दी इस पर नियाम कुछ निकाला जाए कुछ कानून बनाए जाए गाइस तो बहतर होगा ठीक है गाइस तो आप लोग अपना अपना अपीनियन रखी है फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तद तक के लिए अ अजल में तो आप लोग झाले टे खिर बश्स प्तवकारू कर दो आप लोग और बनाए जाएस तो आप जड़ाएस तो आप माना शाओार को जाएस तो पाले शाओ और भीडियो बहाएस तो आपटे